इस वीडियो का टॉपिक है drainage of Jammu and Kashmir. Drainage मतलब रिवर्स, कितनी इंपॉर्टेंट RIVERS हैं जम्मू एंड कश्मीर में जो फ्लो करती हैं, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से JKSSB, नायब तहसीलदार, पटवारी और बाकी भी जो JKSSB आपका एग्जाम लेता है तो उसका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जब भी आप देखते हैं with special reference to UT of Jammu and Kashmir, तो ये सारे टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बड़े कम सोर्सेज हैं, इस पर आपको डिटेल नॉलेज नहीं मिलती। तो मैंने पहले भी एक इस पर वीडियो बनाई थी, लेकिन उसमें कुछ एरर्स थे, दो चार मुझे कमेंट्स आए, उन्होंने बोला सर ये प्रॉब्लम है इसमें, अच्छा नहीं है। तो दोबारा से मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी आप इसे मिस ना करें। छोटा सा टॉपिक है, कम ही टाइम लूँगा आपको और बहुत बेहतरीन तरीके से आपको ये समझ आएगा और आपका कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट तो आप कर ही देते हो जिनको बहुत अच्छा लगता है, तो दोस्तों मेक श्योर लाइक कर दें, अभी कर दें अगर आप आए हो, मुझे जानते हो, नहीं जानते तो वीडियो सुनने के बाद कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो जी दोस्तों शुरू करेंगे drainage of Jammu and Kashmir, ठीक है, drainage of Jammu and Kashmir. देखो इससे पहले आप दो चार बातें समझ लें, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कुछ वर्ड है आप समझें, आपको पता होगा वैसे तो दोस्तों। एक वर्ड है ट्रिब्यूटरी, एक वर्ड है डिस्ट्रीब्यूटरी, ठीक है। ट्रिब्यूटरी का मतलब एक बड़ी नदी, उसमें जो छोटी नदी मिलेगी आगे वो होगी ट्रिब्यूटरी। जैसे हम बोलते हैं Yamuna is the tributary of Ganga, simple बात है दोस्तों। अगला वर्ड है डिस्ट्रीब्यूटरी। दोस्तों मिलने वाली नदी, नदी को ट्रिब्यूटरी बोलते हैं। अगर मिले ना, फॉर एग्जाम्पल ये दो नदियां जा रही हैं और यहाँ से दोनों का स्प्लिट हो जाए, अलग अलग हो जाए, तो जब अलग अलग हो जाएंगी तो बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी। दो वर्ड और, head of the river and mouth of the river. Head का मतलब होता है दोस्तों ओरिजिन ऑफ द रिवर और माउथ का मतलब होता है एंड ऑफ द रिवर, ठीक है। जहां से रिवर शुरू होगी तो उसको बोलेंगे हेड और जहां पे रिवर खत्म होगी उसको बोलेंगे माउथ। ये वर्ड भी आप याद रखना, क्योंकि कभी-कभी एग्जामिनर ओरिजिन नहीं पूछेगा, एंड नहीं पूछेगा, वो आपको हेड पूछ लेगा या माउथ पूछ लेगा, तो ये भी आप थोड़ी सी बात याद रखें। चलें जम्मू एंड कश्मीर में ड्रेनेज शुरू करते हैं दोस्तों। तीन इंपॉर्टेंट नदियां दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर में, तीन इंपॉर्टेंट। इन तीन में से आप कहेंगे दो ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। नंबर वन झेलम, चिनाब और रावी। झेलम, चिनाब और रावी। एक मिनट के लिए आप मैप पे आए, एक मिनट के लिए आप मैप पे आए दोस्तों। देखें आ, कश्मीर रीजन वैली रीजन है, तो दोस्तों कश्मीर वैली रीजन की इंपॉर्टेंट नदी है, आप देखेंगे झेलम, ठीक है। तो झेलम आपकी यहाँ कहीं अनंतनाग से निकलेगी तो आप देखेंगे पुलवामा, गांदरबल, सॉरी गांदरबल नहीं, श्रीनगर, देन बांदीपोरा, बारामूला से होते हुए मुजफ्फराबाद से दोस्तों ये चली जाएगी पाकिस्तान में। ये झेलम नदी है, ठीक। दूसरा आप देखेंगे रिवर चिनाब। तो दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर का जो पहाड़ी रीजन है, ठीक है, पहाड़ी region of Jammu, Jammu division, ठीक है, जैसे कि किश्तवाड़, डोडा, रामबन, ये सारे इलाके, तो आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश से निकलने के बाद किश्तवाड़ से होते हुए डोडा, रामबन, रियासी और जम्मू, दोस्तों ये आपकी नदी आ जाएगी चिनाब।
ठीक है, जम्मू के पहाड़। अगर आपने फिजियोग्राफिक डिवीजन नहीं पढ़ी तो जम्मू एंड कश्मीर ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से पढ़ सकते हैं, आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। और दोस्तों यहाँ कहीं से आप देखेंगे डोडा डिस्ट्रिक्ट से निकलेगी रिवर तवी, उधमपुर और जम्मू से होती हुई, देन ये भी चले जाएगी पाकिस्तान। तो ये तीन इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं जो हमें पढ़नी है। वेरी सिंपल, कोई इसमें बड़ी बात है नहीं। आइए समझते हैं। नंबर वन झेलम नदी, ठीक है, झेलम नदी। दोस्तों देखो दो चार बातें आपको याद रखनी होती है, कोई भी रिवर है, ठीक है, अगर तो उसके कोई और नाम है वो, उसका ओरिजिन और उसके ट्रिब्यूटरीज, बस, और अगर कोई इंपॉर्टेंट डैम है उसके ऊपर तो बस इतनी बातें ही आपको याद रखनी है। झेलम, झेलम का ओरिजिन देखेंगे तो दोस्तों वेरीनाग स्प्रिंग, अनंतनाग। स्प्रिंग क्या होता है? एक चश्मा, ठीक है, अनंतनाग में आप देखेंगे एक चश्मा है, यहां से ये इसका ओरिजिन हो जाएगा, ये हेड होगा इसका। और दोस्तों अदर नेम्स, झेलम को कई और नामों से भी बुलाया गया है, जैसे कि हाइडस्पास, वितस्ता, वेथ एंड कोशुर दरिया, ठीक है, डिटेल लिखी हुई है, इसमें मैं जाना नहीं चाहता। हाइडस्पास इसको ग्रीक में बोला जाता है दोस्तों, आपने सुना होगा अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर आया था मैसेडोनिया से, तो उसकी बैटल हुई तो झेलम के किनारे पे हुई थी पंजाब में, तो उन्होंने जो नाम दे दिया झेलम नदी को हाइडस्पास दे दिया। तो समटाइम्स आपको नाम पे भी सवाल पूछता है, पूछेगा which of the following river is called by the name Hydaspes, तो आपको पता होना चाहिए which river is called Veth या वितस्ता, ठीक है, तो वो झेलम है। नाउ दोस्तों अनंतनाग से निकलने के बाद ये पुलवामा, श्रीनगर, बांदीपुर, वेरी इंपॉर्टेंट। बांदीपुर से, बांदीपुर में आपको देखें वुलर लेक देखने को मिलेगी। वुलर आपको पता है लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया की, तो उसको पानी देने के बाद दोस्तों बारामूला और then enters Pak occupied Kashmir और Pakistan. And Jhelum join Chenab at Trimmu in Jhang district of Punjab Pakistan. ये इंपॉर्टेंट है नहीं आपके लिए, ठीक। अगर आपको पूछे कि झेलम भी बताओ किसको ज्वाइन कर लेती है, तो झेलम आगे जाके चिनाब को ज्वाइन करती है, ठीक है। ये हम इंडियन ज्योग्राफी में अच्छे से पढ़ते हैं तो उसकी हम डिटेल में जाना नहीं चाहते। चलो, तो झेलम का ओरिजिन वेरीनाग स्प्रिंग, अनंतनाग। अनंतनाग से निकलने के बाद नॉर्थवर्ड चलती है दोस्तों, अनंतनाग से पुलवामा, श्रीनगर, वहाँ से बांदीपुर, और बांदीपुर से बारह आपके वूलर लेक से होते हुए आप देखेंगे बारामूला और मुजफ्फराबाद ये चले जाएगी दोस्तों झेलम। मैप में एक बार आपको दोबारा से दिखाता हूँ दोस्तों, ये अनंतनाग, अनंतनाग से पुलवामा, श्रीनगर, देन बांदीपुर, ठीक है, और बांदीपुर से बारामूला और ये चले जाइए गांदरबल नहीं दोस्तों, ठीक है। चलो जी, ट्रिब्यूटरीज ऑफ झेलम की बात करते हैं दोस्तों। ट्रिब्यूटरीज, ये देखें आप ट्रिब्यूटरीज। तो ट्रिब्यूटरीज वैसे मैंने राइट बैंक और लेफ्ट बैंक करके लिखी है, आपको इतने की ज़रूरत है नहीं कि राइट बैंक लेफ्ट बैंक, आप सीधा भी याद रखें, सीधे सीधे सवाल यहाँ से पूछे जाएंगे।
क्योंकि इनको याद रखना, ये दो चार नाम भी याद रखें तो बहुत बड़ी बात है, किसी ने किया ही नहीं होते, सुना ही नहीं होते किसी ने, ठीक है। तो राइट बैंक में पोहरू, सिंध, लिद्दर, सांद्रिन एंड ब्रिंजी, ठीक है जी। लेफ्ट बैंक पे विशव या विशाऊ भी बोलते, रेम्बियार, सुखनाग, रोमशी, दूधगंगा एटसेट्रा, ठीक है। ये कुछ इसके ट्रिब्यूटरीज हैं दोस्तों। वैसे इसके अलावा और भी ट्रिब्यूटरीज हैं, ये आप चार्ट देख लें, ठीक है। अब चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें, pdf आप इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पूरी देखा करो यार, बाद में बोलते हो सर pdf कहाँ से मिलेगा, pdf pdf डिस्क्रिप्शन में ही होता है यार। मैंने कौन सा इधर ऐप बना के रखा है अपना जो आपको ऐप में दूंगा, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में ही होना, वहाँ से आपको ले लेना है, ठीक है। आप ये नदियाँ देख लें, ये ऊपर वाली जो दस नदियाँ दिख रही हैं ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ये नीचे वाले आपको दिख रही हैं राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज। ये इनकी लेंथ लिखी हुई है दोस्तों, लेंथ वाइज आप देख लें, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं, अगर आप देखेंगे तो एक नदी ये ट्वेंटी पोहरू रिवर 177 किलोमीटर्स की लेंथ है। देन उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे एक सिंध होगी 138, एक लिद्दर होगी 110, ठीक है। और ऊपर अगर आप चलेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे एक विशव है 72, रोमशी है 52, सुखनाग है 57, ठीक है। तो ये सारी के सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। और रेफरेंस के लिए मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये इमेज मैंने कहाँ से ली है, ये ली है सर शकील रोमशू, ये प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, इनकी किताब से ये मैंने आप पिक्चर निकाली है, ठीक है। आप इनका नाम भी देख सकते हैं सर्च करके गूगल पे, कश्मीर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, ठीक है। तो आपको ये सारी की सारी नदियां याद नहीं रखनी, बिल्कुल भी नहीं रखनी। ये मैंने जितनी लिखाई हैं इतनी भी रख लोगे तो मोर देन इनफ है, मोर देन इनफ, ठीक है। चलो अभी मैं मैप में दिखाता हूँ आपको। तो राइट बैंक में दोस्तों पोहरू, सिंध, लिद्दर, कम से कम आप ये सिंध और लिद्दर तो याद ही रखें, ठीक है, और पोहरू, ठीक है, ये तीन इंपॉर्टेंट याद रख लें। और इस तरफ से आप दोस्तों दूध गंगा, विशाऊ, रेम्बियार, ये दो चार ट्रिब्यूटरीज याद रख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। चलो जी एक बार मैप में देख लेते हैं दोस्तों, एक बार मैप में देख लेते हैं, ठीक है। ये दोस्तों आपकी आ रही है रिवर लिद्दर, ठीक है। ये आ गई दोस्तों आपकी रिवर सिंध, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों आ रही है आपकी रिवर पोहरू, ठीक है। चलो ये आ गई दोस्तों रेम्बियार, ये आ गई आपकी रोमशी, ठीक है, ये आ गई सुखनाग, ठीक, और ये आ गई विशव नदी, ठीक है। और ये आपकी नदी जा रही है झेलम, ये है दोस्तों वुलर लेक, और यहाँ से ये चले जाएगी पाकिस्तान में, ठीक है। तो इतनी सी ही आपको याद रखनी, इनके बारे में हम फर्दर कुछ डिटेल्स भी पढ़ेंगे अभी। नंबर वन दोस्तों बात करते हैं लिद्दर की, ठीक है जी, लिद्दर की बात दोस्तों। लिद्दर का अगर आप ओरिजिन देखें लिद्दर का, तो कलहोई ग्लेशियर अनंतनाग से ये भी निकलती है, और ये झेलम को मिल जाती है मिरगुंड नामक खन्नाबल में, अनंतनाग में मिल जाता है, अनंतनाग से ही निकलती है, अनंतनाग में ही मिल जाती है, कोई परेशानी नहीं। नेक्स्ट है दोस्तों सिंध।
आप ज़्यादा नहीं याद रखें, आप बोलें लिद्दर अनंतनाग की इंपॉर्टेंट नदी है एक, दैट्स इट, हो गया। सिंध, सिंध दोस्तों गांदरबल से निकलती है, ठीक है जी, और इसको शादीपुरा बारामूला में मिल जाती है, शादीपुरा बारामूला में मिल जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों पोहरू रिवर, तो ये लोलाब वैली कुपवाड़ा से निकलती है, ये भी सोपोर बारामूला में आके झेलम को मिल जाती है। अगली है विशव दोस्तों, ये अनंतनाग में ही मिलती है, ठीक है। एक मिनट के लिए मैं आपको फिर से देखो दोस्तों, ये अनंतनाग, ये निकल रही है नदी पुलवामा, अनंतनाग, पुलवामा, श्रीनगर, बांदीपुरा, बारामूला से ये चल रही है, ठीक है। और ये नदियां आप देखेंगे दोस्तों, एक बार बोला हमने लिद्दर, ठीक है, तो लिद्दर अनंतनाग से निकल रही है, अनंतनाग में ही मिल रही है, ठीक है दोस्तों। ये ऊपर गांदरबल, ठीक है, गांदरबल हमने बोला दोस्तों ये आपकी निकल जाएगी यहाँ से कौन सी नदी, सिंध, और ये बारामूला के आसपास में इसको मिल जाएगी, ठीक है। ऊपर कुपवाड़ा से निकलेगी दोस्तों आपकी नदी दूसरी पोहरू रिवर, ठीक है, पोहरू, सिंध और लिद्दर, ठीक है। और अनंतनाग में एक मिल जाएगी विशाऊ। कम से कम आप दोस्तों ये नदियां याद रखें, ये इंपॉर्टेंट है। चलो बस, और आपको कुछ इसमें याद रखने की ज़रूरत है नहीं। नेक्स्ट नदी है दोस्तों हमारे पास चिनाब। अच्छा आनंद, इसके झेलम के ऊपर आपको डैम भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों, उरी डैम, ठीक है जी। और किशन गंगा एक इसकी और ट्रिब्यूटरी है, तो किशन गंगा डैम। दोस्तों अगर आप डैम की वीडियो देखना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देता हूँ उसका लिंक, आप डैम की वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है, उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। चलो अगली है दोस्तों चिनाब। चिनाब, चिनाब दोस्तों वैसे इंडियन ज्योग्राफी में भी हम अच्छे से पढ़ते हैं। चलें जी अब यहाँ पे भी देख लेते हैं। चिनाब के दोस्तों दूसरे नाम देखेंगे तो अस्किनी वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा गया सवाल है, ठीक है जी, बार बार पूछा गया सवाल है, ठीक, JKSSB भी पूछता है, एसएससी भी पूछता है। चलिए जी, and also known as Chandrabhaga, दो नाम याद रखने दोस्तों इसके, एक तो अस्किनी, अस्किनी और चंद्रभागा, ठीक है। अस्किनी इसका पुराना नाम, वैदिक नाम है, ऋग्वैदिक नाम है, ठीक है, और चंद्रभागा। चलो जी, इसको दोस्तों संदभागा के नाम से भी जाना गया है, संदभागा के नाम से भी जाना गया है, ठीक है। अब इसको चंद्रभागा क्यों बुलाया जाता है दोस्तों, क्योंकि जब ये निकलता है ना, ये दो अलग-अलग नदियां होती हैं, एक नदी होती है चंद्र, दूसरी नदी होती है भागा, तो चंद्र और भागा आपस में मिलके बनाते हैं चंद्रभागा, तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, चंद्रभागा। ये दो नदियों का कॉन्फ्लुएंस है, ठीक है, कभी पूछ सकता है आपको चिनाब, ठीक है। Chenab is formed by confluence of which of the following two rivers, आप बोलेंगे चंद्र और भागा। ओरिजिन दोस्तों इसका हिमाचल प्रदेश है, कहाँ से निकलता है, हिमाचल प्रदेश से निकलता है। बारालाचाला पास, डिस्ट्रिक्ट देखेंगे तो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट देखेंगे तो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट, ठीक है जी। दोस्तों हिमाचल प्रदेश से फ्लो करने के बाद आप देखेंगे ग्लेशियर बाराशिगरी है। हिमाचल प्रदेश से फ्लो करने के बाद ये वेस्ट की तरफ फ्लो करेगा और जम्मू एंड कश्मीर में एंट्री मारेगा, और जम्मू एंड कश्मीर में एंट्री मारेगा किश्तवाड़ से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना आपको। जम्मू एंड कश्मीर में कहाँ पे एंट्री मार रहा है? किश्तवाड़ में, ठीक है। चलो जी, it enters Kishtwar district and flows through Doda, Ramban, Reasi, Akhnoor. Map में दिखाता हूँ, ये देखें दोस्तों, यहां से दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश, ये आ गई नदी, तो किश्तवाड़, डोडा, ठीक है, वेट, हिमाचल प्रदेश, किश्तवाड़, डोडा, रामबन, रियासी और ये जम्मू का अखनूर, ये है दोस्तों हमारा चिनाब, ठीक है। चलो, जब दोस्तों अखनूर में पहुंचेगा तो अखनूर में दो इंपॉर्टेंट कैनाल्स हम इससे ड्राइव करते हैं, निकालते हैं। एक तो जम्मू में फ्लो करती है, अगर आप जम्मू आए हैं, जम्मू में रहते हैं तो आपको पता होगा ज़रूर, रणबीर कैनाल इसका नाम है, ठीक है। तो एक है रणबीर कैनाल, दूसरा है प्रताप कैनाल। रणबीर कैनाल दोस्तों लेफ्ट बैंक से निकाली गई है और प्रताप कैनाल राइट बैंक से निकाली गई है। चलें, और एक इंपॉर्टेंट आपको इंदस वैली की साइट मांडा इसी के बैंक पे देखने को मिलती है, हिस्ट्री में पढ़ते हैं हम, ठीक है जी। कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स देख लें दोस्तों चिनाब पे, तो बगलीहार, दुलहस्ती, सलाल, ठीक है जी। सलाल रियासी में है, दुलहस्ती जो है आपका डैम दुलहस्ती, आ, ये आपका किश्तवाड़ में है और बगलीहार रामबन में है, ठीक है। डैम वाली वीडियो दोस्तों ज़रूर देख लें, डिस्क्रिप्शन में जाएं वहाँ से आप देख सकते हैं, लिंक मैं उधर डाल दूंगा, ठीक है। चलें जी, अब आप ट्रिब्यूटरीज ऑफ चिनाब की बात करते हैं, चिनाब की ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। Left bank tributaries river Ravi and Tawi, right bank tributaries Marsudar, Manawar Tawi and Jhelum, ठीक है। इसके अलावा भी दोस्तों और भी ट्रिब्यूटरीज हैं, लेकिन हम Jammu and Kashmir point of view से पढ़ रहे हैं तो मैंने वही इंक्लूड की है। सतलुज भी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, अगर आप देखेंगे सतलुज भी, झेलम भी ट्रिब्यूटरी है, रावी भी ट्रिब्यूटरी है, आगे चल के सतलुज भी ट्रिब्यूटरी बनती है चिनाब की। जब इंदस रिवर सिस्टम पढ़ते हैं तो उसमें पढ़ते हैं, ठीक है। तो वो इंडियन ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, कभी टाइम लगेगा तो। चलें दोस्तों, अब वन बाय वन इनके बारे में कुछ बातें हम देख लेते हैं, इनकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में। नंबर वन दोस्तों मनवर तवी। मनवर तवी अगर आप देखेंगे दोस्तों, it originates from Ratan Pir ridge. ये कौन सी रिज है? ये पीर पंजाल का ही दोस्तों एक पार्ट है, पीर पंजाल रेंज यानी कि मिडिल हिमालयाज। मिडिल हिमालयाज में ये एक रेंज पड़ेगी आपकी रतन पीर रिज। कहाँ से निकलती है? रजौरी। आप और कुछ याद रखें या ना रखें, आप दोस्तों रजौरी में जाएंगे, ठीक है, तो रजौरी में ट्रैवल करते करते आप देखेंगे दोस्तों एक नदी के साथ साथ में घूमते हुए जाएंगे तो वो मनवर तवी है, ठीक है।
चलें जी। And flows through Thana Mandi, Rajouri, Nowshera and join Chenab in Manawar town, hence name. Manawar town में ज्वाइन करती है तो नाम ही मनव्वर रख दिया, तो इतना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं है। आप बस ये याद रख लें मनव्वर तवी एक ट्रिब्यूटरी है, कहाँ की, कहाँ पे फ्लो करती है, रजौरी में फ्लो करती है, that's it. Marusudar river, Marusudar, Marusudar river दोस्तों नुनकुन ग्लेशियर लद्दाख और किश्तवाड़ में आके मिल जाती है, ठीक है। आप देखेंगे लद्दाख और किश्तवाड़ आपस में बाउंड्री बना रहे हैं। वेट मैं आपको दिखाई देता हूँ, ये देखो दोस्तों, ये आ गया किश्तवाड़ और ये ऊपर हो गया लद्दाख, तो यहाँ से एक नदी निकलेगी तो किश्तवाड़ में आके मिल जाएगी, ठीक है जी, मरसुदर, ठीक है जी। अगली रिवर है रिवर तवी। तवी को दोस्तों आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दें, तवी एक इंपॉर्टेंट नदी है, ठीक है। Tawi also known as Suryaputri, Suryaputri भी बोला जाता है। लाइफ लाइन ऑफ जम्मू है, लाइफ लाइन ऑफ जम्मू, ठीक है जी। जितना भी ड्रिंकिंग वाटर है सप्लाई होता है म्यूनसिपलिटी करती है वो तवी का ही है। It originates from Kali Kundi glacier Bhaderwah, Pir Panjal range, ठीक है जी। भदरवा मीन्स डोडा डिस्ट्रिक्ट, डोडा, ठीक है जी। चलो जी, and it flows through Doda, Udhampur and Jammu. Doda से उधमपुर, उधमपुर से जम्मू, ठीक है। और Bahu fort lies on its left bank. दोस्तों ये भी सवाल पूछा गया है JKSSB के द्वारा कि बाहू फोर्ट बताओ किस नदी के लेफ्ट बैंक पे है, सॉरी, ठीक है। आपको ये भी पूछ सकता है और ये भी पूछ सकता है कि वो लेफ्ट पे है कि राइट पे। नदी आपको पता ही है रिवर तवी है। इसके ऊपर डैम देखने को मिलेगा, चनानी डैम उधमपुर में है दोस्तों, ठीक है जी। तवी रिवर, और तवी किसकी ट्रिब्यूटरी है, चिनाब की, हमें पता है, वही तो पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगली रिवर है दोस्तों हमारे पास रावी। रावी भी चिनाब की ही ट्रिब्यूटरी है। चलो जी, नाम देखें तो दोस्तों रावी को इरावती के नाम से भी जानते हैं, रावी को इरावती के नाम से भी जानते हैं। ओरिजिन इसका भी रोहतांग पास, चंबा डिस्ट्रिक्ट, हिमाचल प्रदेश, ठीक है जी। चलो जी दोस्तों, रिवर रावी अगर आप देखें, it flows through Chamba, Dalhousie, Basohli, Madhopur, Punjab. और एक बड़ी खास बात, ये बाउंड्री फॉर्म करता है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर और पंजाब के बीच, ठीक है जी। आप देखेंगे लखनपुर में आप पहुंचेंगे, जैसे ही पार करेंगे लखनपुर एक रिवर आपको दिखती है, वो रिवर पार करते हैं आप पंजाब में, रिवर पार करते हैं आप जम्मू एंड कश्मीर में, यानी कि हमारे यहाँ के कठुआ में, ठीक है, कठुआ डिस्ट्रिक्ट में। तो ये दोनों की बाउंड्री पे लाई करता है। आपको पूछेगा which of the following river separates Jammu and Kashmir and Punjab, या फिर forms boundary between Jammu and Kashmir and Punjab, तो आप बताएंगे रिवर रावी, इंपॉर्टेंट है। रावी का ओरिजिन हिमाचल प्रदेश, ठीक है। डैम्स इसके ऊपर रंजीत सागर डैम, थीन डैम, ठीक है।
ट्रिब्यूटरीज अगर आप देख लें, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हम पढ़ रहे हैं तो अच्छे से पढ़ेंगे, अक्सर जैसे हम करते हैं। तो दोस्तों एक रिवर है उज्ज, कठुआ की, कठुआ डिस्ट्रिक्ट की एक इंपॉर्टेंट नदी है उज्ज रिवर। इसका ओरिजिन भी कैलाश माउंटेन भद्रवाह से ही होता है, ठीक है जी, जहाँ से आपकी तवी निकलती है उसी के आसपास से ये उज्ज रिवर भी निकलती है। तो दोस्तों ये है हमारी इंपॉर्टेंट नदियाँ Jammu and Kashmir point of view से, ठीक है। अब मैं आपके साथ थोड़ी सी दोबारा से बातें कर लेता हूँ। एक मैंने बोला जी चिनाब एक इंपॉर्टेंट नदी हो गई, झेलम अगली और रावी अगली, ठीक है जी। झेलम, झेलम में हमने बड़ी सारी ट्रिब्यूटरीज देख ली, सिंद्रिन, ब्रिंजी, लिद्दर, सिंध, पोहरू, ये सारे देख ली। चिनाब हमने बोला झेलम जो है ये भी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, रावी जो है ये भी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, तवी जो है ये भी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है। और आगे चल के आप देखेंगे सतलुज भी जो है ये भी पंजाब की क्या है, सॉरी चिनाब की ट्रिब्यूटरी है। तो चिनाब हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट नदी है। चिनाब निकलती कहाँ से? हिमाचल प्रदेश से। जम्मू एंड कश्मीर के किस डिस्ट्रिक्ट में एंट्री करती है? किश्तवाड़ से। झेलम का ओरिजिन वेरीनाग स्प्रिंग अनंतनाग, ठीक है जी। अच्छा जी, रावी का ओरिजिन अगेन हिमाचल प्रदेश, चंद, चंबा, ठीक है। उज्ज रिवर भद्रवाह, तवी अगेन कालीकुंडी ग्लेशियर भद्रवाह, ठीक है। और चिनाब की हमने दोस्तों और इसके अलावा कुछ ट्रिब्यूटरीज देखी, जैसे कि मनव्वर तवी, मरसुदर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं दोस्तों, आपके काम की चीज़ है। होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ना, अभी रुक जाएं, अभी कुछ एमसीक्यूज हैं, ये अटेम्प्ट करें दोस्तों, आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करें। चले जी जल्दी से, टाइम नहीं वेस्ट करेंगे। Which of the following is not a tributary of Jhelum? बताओ इनमें से झेलम की ट्रिब्यूटरी कौन नहीं है, ठीक है जी। सिंद्रन, लिद्दर, पोरू, मरसुदर, झेलम की ट्रिब्यूटरी कौन? तो ऊपर वाली आप बोलेंगे सर तीनों है और मरसुदर इसका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मरसुदर किसकी ट्रिब्यूटरी है? चिनाब की ट्रिब्यूटरी है। चलो जी अगला, which of the following river is called by the name Vitasta? Vitasta किस नदी को बुलाया जाता है? वेरी सिंपल, आप बोलेंगे sir Jhelum. In which of the following district, district of Jammu and Kashmir does Chenab enter? Chenab कहाँ पे एंट्री करता है, किस डिस्ट्रिक्ट में? तो Kishtwar, very important. And Sindh river which is a tributary of Jhelum has its origin from. Sindh जो रिवर है झेलम की ट्रिब्यूटरी, इसका ओरिजिन कहाँ से है, किस स्टेट से है, मतलब डिस्ट्रिक्ट से है? तो आप सभी को पता है गांदरबल से है। चलो जी, which of the following rivers called Suryapatri? अभी तक तो आप सभी को फाइटर हो ही चुके हो नदियों में, तो आपको पता है river Tawi. Thank you very much, have a nice day. Like कर देना अगर अच्छा लगा, कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.